जय हिंद Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक हार्दिक स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन का जो पहला प्रश्न है आप लोगों के स्क्रीन के सामने आ जाएगा अभी। उसके पहले आप लोगों को रिक्वेस्ट है कि सेशन पर अगर आप नए हैं, चैनल पे अगर आप चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी करते चलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला सवाल। पहला सवाल है, पागा क्या है? ऑप्शन ए सैन्य अभियान, ऑप्शन बी गुरिल्ला युद्ध तकनीक, ऑप्शन सी मराठा क्षेत्र, ऑप्शन डी नियमित सेना। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा नियमित सेना। ऑप्शन डी नियमित सेना हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब। पागा क्या है? तो नियमित सेना। और नियमित सेना पागा किस साम्राज्य की थी, किस राजा की थी, यह प्रश्न बन सकता है। तो पागा जो है शिवाजी के, शिवाजी महाराज के घुड़सवार सेना का नियमित सेना, घुड़सवार सेना जो थी शिवाजी महाराज की, उसे पागा कहा जाता था। नियमित सेना जो घुड़सवार की नियमित सेना थी उसे पागा कहा जाता था। पागा या शाही घुड़सवार को बरगीर भी कहते थे। क्या कहते थे? पागा या शाही घुड़सवार को बरगीर भी कहते थे। बरगीर, ये भी ध्यान रखिएगा, बरगीर, बरगीर भी कहते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शिवाजी मुगलों की कैद से भागने के समय किस नगर में कैद थे? Option A Gwalior, option B Agra, option C Delhi, option D Kanpur. तो इस पर का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा। आगरा के महल में कैद थे, कैद रखा गया था, औरंगजेब ने इन्हें कैद रखा था। ये तो आप सभी जानते हैं कि सोलह सोलह सौ छियासठ में, सोलह सौ छियासठ सिक्सटीन सिक्सटी सिक्स में जयसिंह, जयसिंह के आश्वासन पर शिवाजी महाराज औरंगजेब से मिलने आगरा गए थे और वहां उन्हें कैद कर लिया गया था। और जयपुर भवन में किस भवन में कैद किया गया था, यह भी प्रश्न बन सकता है। तो आगरा के जयपुर भवन में, आगरा के जयपुर भवन में इन्हें कैद रखा गया था। तो किसके आश्वासन पर गए थे? तो जयसिंह के आश्वासन पर, और उसके पुत्र जयसिंह के पुत्र राम सिंह ने उनका, उनकी जिम्मेदारी, राम सिंह की जिम्मेदारी थी उसके शिवाजी महाराज की देखरेख की। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, पहला अंतर्राष्ट्रीय, पहला अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस कब मनाया गया? अभी हाल में ही मनाया गया है, तो ये कब मनाया गया है? ऑप्शन ए पाँच नवंबर 2022, ऑप्शन बी तीन नवंबर 2022, ऑप्शन सी चार नवंबर 2022, ऑप्शन डी छः नवंबर 2022। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी तीन नवंबर 2022 को। तीन नवंबर 2022 को पहला अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस मनाया गया है। भारत का पहला ये अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर दिवस तीन नवंबर को मनाया गया है 2022 में। तो भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है, यह प्रश्न बन सकता है। तो भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व नीलगिरी का क्षेत्र है, नीलगिरी का क्षेत्र जो कि तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल के क्षेत्र में फैला हुआ है। तो इस यह क्षेत्र नीलगिरी का क्षेत्र पहल भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व है जो कि यूनेस्को द्वारा जारी, जारी किया जाता है। भारत का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व कच्छ की खाड़ी जो कि गुजरात में स्थित है, कच्छ की खाड़ी है सबसे बड़ा। और सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व भारत का कौन सा है? तो सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व डिब्रू सिखोवा है जो कि असम में है, डिब्रू सिखोवा, ये भी ध्यान में रखिएगा। और एशिया का सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? एशिया का प्रश्न आता है तो एशिया का सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व श्रीलंका में, किस देश में? श्रीलंका में। और श्रीलंका में कौन सा? तो Husulu biosphere reserve, Husulu biosphere reserve है, ये ध्यान में रखना, यूनेस्को द्वारा जारी किया जाता है। और इसे W N B R, W N B R, ये एन है, डबल एन हो गया, एन बी आर, इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये प्रश्न बन सकता है। डब्ल्यू एन बी आर में एन क्या है, बी क्या है, आर क्या है, तो ये प्रश्न बन सकता है। तो W for the world, N for network, O for biosphere, S for reserve, इसका फुल नेटवर्क बायोस्फीयर रिजर्व पूरा कंप्लीट हो जाता है। The world network of biosphere reserve, the world network of biosphere reserve, W N B R का फुल फॉर्म होता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है शंघाई सहयोग संगठन की आधिकारिक भाषा क्या है? शंघाई सहयोग संगठन की आधिकारिक भाषा क्या है? तो इस प्रकार का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा रूसी और चीनी। रूसी और चीनी भाषा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की आधिकारिक भाषा है। और शंघाई कॉपरेशन का मुख्यालय कहाँ, यह प्रश्न बन सकता है। तो शंघाई कॉपरेशन का मुख्यालय बीजिंग में, बीजिंग, बीजिंग में है, चाइना के बीजिंग शहर में है। और बीजिंग का पुराना नाम क्या है, एक बार कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए, वीडियो भी बनकर आएगा भविष्य में। तो बीजिंग का पुराना नाम क्या है, बीजिंग का पुराना नाम क्या है, यह प्रश्न आप लोगों के लिए कमेंट सेक्शन में अगर बताइएगा। आप लोगों को यस मालूम है तो यस लिखिएगा, नहीं मालूम है तो नो लिखिएगा, ताकि मैं इस पर वीडियो बना सकूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए दस नवंबर, ऑप्शन बी पंद्रह नवंबर, ऑप्शन सी बारह नवंबर, ऑप्शन डी सोलह नवंबर। तो इस प्रकार सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए दस नवंबर को प्रत्येक वर्ष विश्व विज्ञान दिवस, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस प्रत्येक वर्ष दस नवंबर को मनाया जाता है। यह पहले पहली बार कब मनाया गया था? तो पहली बार दो हज़ार दो में, दो हज़ार दो ईस्वी में पहली बार विश्व विज्ञान दिवस मनाया गया था 10 नवंबर को 2002 ईस्वी में। यह प्रश्न यहाँ से और एक प्रश्न बन सकता, बनता है, दिमाग में हम लोग आता है कि विश्व विज्ञान दिवस को 10 नवंबर को मनाया जाता है, परंतु राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को, यानी कि 28 फरवरी को मनाया जाता है। 28 फरवरी को मनाया जाता है। किसकी याद में मनाया जाता है, किनकी याद में, ये प्रश्न बन सकता है कि 28 फरवरी 1928 को, 28 फरवरी 1928 में सर सी वी रमन जी ने अपने खोज की घोषणा की थी। 28 फरवरी 1928 को, 28 फरवरी के दिन इन्होंने, इन्होंने घोषणा की थी अपने रमन प्रभाव जो खोज है, प्रकाश प्रकीर्णन, इसकी खोज की घोषणा की थी सी, सी वी रमन जी ने 28 फरवरी दो हज़ार अट्ठाईस, उन्नीस सौ अट्ठाईस में। इसी खुशी में, इसी उपलब्धि की अवसर को याद करते हुए 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। और इसी खोज के लिए, रमन प्रभाव की खोज के लिए सी, सर सी वी रमन को 1930 में, 1930 में नोबेल पुरस्कार मिला था। ये भी ध्यान में रखना, 1930 में ही नोबेल पुरस्कार मिला था। 1928 में इन्होंने घोषणा की थी और 1930 में इन्हें नोबेल प्राइज मिल गया था। आशा करता हूँ आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा और ये प्रश्न आप लोगों के इंपॉर्टेंट रहेंगे किसी भी एग्जाम के लिए, किसी भी एग्जाम पर पॉइंट के भी से आप लोग इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसी आशा और उम्मीद के साथ मिलते हैं फिर नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद, जय हिंद।